जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Satvik Mann में। दोस्तों, रिश्ता चाहे कोई भी हो, नोकझोंक हर रिश्ते में होती है, फिर चाहे रिश्ता भाई भाई का हो, भाई बहन का हो, बहनों का हो या पति पत्नी का। हस्बैंड और वाइफ में लड़ाई झगड़ा होना आम बात होती है। मोस्टली सभी घरों में लड़ाई झगड़े हस्बैंड वाइफ के बीच में होते ही हैं, लेकिन पति पत्नी का जो रिश्ता होता है ये बहुत समझ का, विश्वास का रिश्ता होता है और इस रिश्ते को बहुत ही प्यार के साथ निभाना पड़ता है। और अगर इस रिश्ते में लड़ाई झगड़ा होता है तो ये रिश्ता टूटने में ज़्यादा देर नहीं लगती। ऐसे में अगर आप पति पत्नी के बीच की लड़ाई को ख़त्म करके अपने रिश्ते में प्यार बढ़ाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए फ़ायदेमंद होने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं उन खास उपाय के बारे में जिनको करके आप अपने रिश्ते को और मजबूत बना सकते हैं। सबसे पहला उपाय जो आपको करना है, इसके लिए आपको ज़रूरत होगी तीन गोमती चक्र की और एक सिंदूर की डिब्बी की। डिब्बी में आपको सिंदूर भर के रखना है और सिंदूर के ऊपर आपको तीन गोमती चक्र रखने हैं। बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये बात आपको घर के किसी भी सदस्य को नहीं बतानी है। ऐसा माना जाता है कि यदि आप सिंदूर की डिब्बी में गोमती चक्र रखते हैं तो पति पत्नी के बीच लड़ाई झगड़ा खत्म होता है और दोनों के बीच में प्यार बढ़ता है। दूसरा उपाय आपको करना है, सूर्य भगवान को जब आप सुबह के समय जल चढ़ाते हैं तो जल चढ़ाने वाले लोटे में थोड़ा सा गुड़ डालकर सूर्य भगवान को जल अर्पित करने से दाम्पत्य जीवन सुखमय रहता है। इसके अलावा जब भी आप घर में पोछा लगाएं तो अपने पानी में नमक थोड़ा सा ज़रूर डालें। अगर डेली भी आप ये कार्य नहीं कर सकते हैं तो शनिवार के दिन इस कार्य को ज़रूर करें, क्योंकि नमक के पानी का पोछा लगाने से घर की नकारात्मक शक्तियाँ दूर होती हैं और पति पत्नी के बीच में जो लड़ाई झगड़ा होता है वो शांत होता है। चलिए अब जानते हैं आज का लास्ट उपाय। इसके लिए आपको लेना है एक नारियल, जिसे श्रीफल भी कहा जाता है। ये नारियल आपको जूट वाला लेना है, इसको आपको छीलना है, फोड़ना नहीं है, ध्यान रखना, क्योंकि भगवान शिव को हम अर्पित करने जा रहे हैं तो भगवान शिव को कोई भी खंडित चीज़ अर्पित नहीं की जाती। ठीक है, नारियल को छील लिया। इसके बाद आपको एक कलावा लेना है। बहुत से लोग कलावे को रक्षा सूत्र या मौली भी कहते हैं, तो ये कलावा आपको किसी भी पूजा की शॉप पर मिल जाएगा, वहाँ से आपको कलावा लेना है ये। इसके बाद महिलाओं को अपना नाम लेते हुए, जो भी महिला इस उपाय को कर रही है उसको अपना नाम बोलना है, अपना गोत्र बोलना है और नाम बोलते गोत्र बोलते समय सात, ग्यारह या इक्कीस बार इस नारियल के ऊपर कलावे को लपेटना है तुमरुका जी का नाम लेकर। अब ये नारियल लेकर आपको पूरे घर में घुमाना है, यानी कि आपके घर में जितने भी कमरे हैं उन सभी में इस नारियल को घुमाना है। घुमाने के बाद में नारियल को किसी भी सोमवार के दिन शिव मंदिर में लेकर जाइए और नारियल को शिवलिंग के पास रखना है। तुमरुका जी का नाम लेकर के प्रार्थना करनी है कि हे महादेव, हमारे घर में जो हमारे पति पत्नी के बीच में हर समय लड़ाई झगड़ा रहता है तो इस झगड़े को ख़त्म कीजिए, ऐसी प्रार्थना करनी है। जब भी आप मंदिर से निकलें तो वही मंदिर की चौखट पर आपको एक गोल बाती का दिया तुमरुका जी का नाम लेकर जलाना है, अपना नाम और अपना गोत्र बोलकर ये दिया जलाना है। अगर आप पति पत्नी में कोई भी लड़ाई झगड़ा है, कोई भी विवाद चल रहा है तो वो विवाद आपका खत्म हो जाएगा। इसके अलावा घर के मंदिर में एक शिव पार्वती की मूर्ति ज़रूर रखें और डेली उनकी पूजा आराधना करें। ऐसा करने से भी पति पत्नी में प्यार बढ़ता है, लड़ाई झगड़े खत्म होते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दी गई वीडियो आप सभी के लिए यूज़फुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो और आपको लगा हो कि आपको कोई जानकारी मिली है तो प्लीज़ वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि इसी तरीके की और वीडियो आपको समय से मिलती रहे। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।